खालिजनानी साज़श का नया पोस्टर बॉय और मास्टर माइड अमरतपाल कहां गायब हो गया है विदेश भाग गया है पंजाब में है उसके मददगार क्या उसके सुरक्षा कवज बने हुए है पुलिस लगातार उसके पीछे पड़ी है लेकिन लगता है कि अमरतपाल प कोश्टी उससे पहले वो लापता हो रहा है उसके वो ऑडियो भी सामने आ चुके जिसमें वो लड़कियों को ब्लाकमेल कर रहा है लेकिन तमाम सबूतों से लेकर सुराक तक के बावजूद अमरतपाल पुलिस की पकड़ से दूर है और ये हम आपको तस्वीरे भी दिखा कर रहे हैं कि एक बड़ी साजश रच के वो भागने में काम्याब रहा है एक अम्रित्बा और उसके कई चेहरे कुछ तो ऐसे हैं जो बेहद ही हैरान करने वाले हैं कुछ तो ऐसे हैं जो बताते हैं कि उसे ना तो किसी मज़ब से कोई लेना देना है और ना ही वो कोई संथ है पुलिया पदल पदल कर भागने वाला पुलिस की आँखों में धूल जोकने वाला देश के खिलाफ साजिश रचने वाला अमरित्पाल एक ब्लैक मेलर भी है अब अमरित्पाल पर जो खुलासा हुआ है वो बेहद चौकाने वाला है दरसल वो लड़कियों को धोखे से अपने जाल में फसाता था और उन्हें ब्लैक मेल भी करता था अमरित्पाल का ये आउडियो सुने अमरित्पाल के कई आउडियो आज तक के हाथ लगे हैं जिसमें वो खुद अपने इन संगीन कर्टूतों को साज़ा कर रहा है होन फिर बाच मैंनों दी स्क्रीन रिकॉर्डिंगा कीती है सारी है स्नैप चड़ दुझे फून तो फिर मैं वी चंगी खाच कीती माफिया मंगे शुटी फिर मैं कौन हो अपनी बाचीत में अमरत पाल सिंग कुछ लड़कियों का नाम लेकर बता रहा है कि वो कैसे उससे शादी करना चाहती है लेकिन ऐसा वो नहीं चाहता अमरत पाल कनाटा की एक लड़की का भी हवाला दे रहा है जो उससे शादी करना चाहती थी अमरत पाल कई लड़कियों से चैट करता था उन्हें अपने जहासे में फसाता था फिर उन्हें धोखा देता था उन्हें में से कुछ लड़कियों के चैट के स्क्रीन शॉट आज तक के हाथ लगे हैं इस ब्लैक मेलिंग वाली साजिश के साथ साथ अमरत पाल को लेकर एक खुला सा ये भी है कि वो देश छोड़कर कनाडा भागने के फिराक में था इसके लिए उसने 2021 में ही टेंपरेरी वर्क पर्मिट के लिए अपलाई किया था बात आगे भी बढ़ चुकी थी लेकिन मकसद पूरा नहीं हो सका आज तक पे और मंजीत सेगल हमाईस तमाईस सेयोगी जोड़कियो और अपडेट के साथ मंजीत कई सुराग तो हाथ लगे हैं लेकिन अगर कुछ हाथ नहीं लगा है तो हुआ है अमरित पाल दिखे अरपिता आप ये जो CCTV फूटेज और जो फोटोग्रेप्स हम लोग देख रहे हैं सिर्फ 18 मार्स तक की हैं उसके बाद 5 दिन हो गए हैं पुलिस के आथ में कोई सुराग नहीं लगा है पुलिस इधर से उधर चापे मारी कर रही है और अब तो केंदरी सुरक्ष अजेंशियों से ऐसे अलर्ट भी आ गए हैं अमरित पाल भेश बदल कर इन देशों के जरिये बाहर भाग जाए तो वहीं अगर पंजाब पुलिस की जांच की बात करें तो पांच दिन के बाद पुलिस ने क्या किया पुलिस का सिर्फ एही रटा रटाया जबाब है कि अमरित पाल को जल्द गिरफतार कर लिया वहीं से उसने गुरुदारे के गरंति का मुबाइल चीन कर कुछ मुबाइल फोन कॉल की थी एक काल रिवाडी में की गई थी दो काल स्थानिये लोगों को की गई थी जो बात में बाइक लेकर वहां पर पहुंचे अब पुलिस इन मुबाइल फोन कॉल के जरिये आगे इस बीच अमरित पाल कहां से कहां चला गया ये भी देखने वाली बात है तो कुल मिलाकर पुलिस के हाथ अभी तक खाली है बार बार वो कहीं न कहीं चापे मारी कर रही है चापे मारी सिर्फ पंजाब तकी सीमित नहीं है बलकि पडोसी राजे राजस्तान हर्याना हिमाचल प्रदेश अब उत्तरा खंड की पुलिस की मदब भी लिजा रही है लेकिन अभी तक अमरित पाल का कोई सुराग नहीं है अर्पिता